हेलो दोस्तों, KLD CLSSES में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे, आप डेली न्यूज़पेपर या न्यूज़ में देख रहे होंगे कि अमेरिका के राष्ट्रपति जो doland trump है इस समय प्रेजेंट टाइम में, उनके ऊपर महाभियोग की प्रक्रिया चल रही है। और क्या ये हमको समझना चाहिए या ऐसा क्या कुछ पॉइंट मिलेगा जिससे हमारे इंपॉर्टेंट या कह सकते हैं एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए क्योंकि अगर किसी बड़े देश में जैसे अमेरिका में हो रहा है या चीन में कुछ हो रहा है तो वहाँ पर जानना चाहिए कि क्या हो रहा है, राजनीतिक परिवर्तन हो रहा है या देश में क्या हो रहा है, इसके बारे में सभी को पता होना चाहिए। तो जैसे कि हमारे देश भारत देश में भी होता है कि अनुच्छेद इकसठ के तहत ये दे दिया गया है कि जब भारत का राष्ट्रपति कोई कह सकते हैं कि अनु अनुचित कार्य करता है या कह सकते हैं कि संविधान के विरुद्ध कोई कार्य करता है या देश के खिलाफ करता है तो उसके ऊपर लोकसभा और राज्यसभा को ये अधिकार दिया गया है अनुच्छेद इकसठ के तहत वो राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग की प्रक्रिया चला के उसे हटा सकते हैं। उसी तरह से अमेरिका में भी जैसे हमारे यहाँ लोकसभा और राज्यसभा होता है, उसी तरह से अमेरिका में अमेरिका में दो सदन होते हैं, एक का नाम है सीनेट और दूसरे का नाम है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। समझ सकते हैं कि नाम थोड़ा सा टफ है लेकिन कोई दिक्कत नहीं। तो उसी तरह से जैसे हमारे यहाँ लोकसभा और राज्यसभा, उसी तरह से वहाँ पे नाम होते हैं। तो जैसे हमारे यहाँ प्रक्रियाएँ होती है, जब कह सकते हैं कि राज्यसभा से संपन्न होकर लोकसभा में जाती है या लोकसभा से शुरू होती है तो राज्यसभा में जाती है, उसके बाद कह सकते हैं कि राष्ट्रपति साइन करना पड़ता है। तो यही प्रक्रिया वहाँ पे भी होती है कि जब कह सकते हैं कि सबसे पहले हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में ये कह सकते हैं कि मामला आता है, उसके बाद दूसरे सदन या सीनेट में जाता है, वहाँ से अगर फाइनल होता है तो वहाँ के राष्ट्रपति अमेरिका के राष्ट्रपति को अपने पद से त्यागपत्र देना होता है। तो हम इसी के बारे में बात करेंगे और सबसे पहले मैं आपको ये समझाऊंगा कि क्या कारण है या कह सकते हैं कि अमेरिका के राष्ट्रपति doland trump जी ने कौन सा ऐसा एक कह सकते हैं कि संविधान के खिलाफ, वहाँ पे भी संविधान आपको पता होगा, वहाँ पे भी संविधान है कि संविधान के खिलाफ उन्होंने कार्य कर दिया, जिसके कारण से कह सकते हैं कि उनके अध्यक्ष समझ सकते हैं जैसे हमारे यहाँ स्पीकर होती है उसी तरह से वहाँ के सीनेट के अध्यक्ष ने उनके ही खिलाफ कह सकते हैं ये प्रक्रिया या महाभियोग लगाना शुरू कर दिया है। तो सबसे पहले मैं आपको देखिए यहाँ पे लिखा हुआ बता दे रहा हूँ कि कहाँ पे ये सब देखिए लिखा हुआ, आप इसको पढ़ सकते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको मामला समझाऊंगा कि क्या है ये मामला, सबसे पहले आपको क्लियर करूंगा। तो मामला ये है कि या चर्चा का कारण क्या है। तो सबसे पहले चर्चा का कारण ये है कि अमेरिका में आपको पता होगा कि 2020 में चुनाव होने वाला है। जैसे हमारे यहाँ भारत में राष्ट्रपति का चुनाव प्रत्येक पाँच वर्षों के अंतराल पे होता है, लेकिन जो अमेरिका देश है वहाँ पे प्रत्येक चार वर्षों के बाद वहाँ पे या चार वर्षों के अंतराल पे अमेरिका में राष्ट्रपति का चुनाव होता है। ये कह सकते हैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए आप भारत के सापेक्ष में तुलना करके पढ़ेंगे या कह सकते हैं कि समझेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि भारत में राष्ट्रपति के ऊपर क्या प्रक्रिया होती है या कैसे चुनाव होता है, उसी तरह से अमेरिका में। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि अमेरिका में राष्ट्रपति का चुनाव प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पे होता है। और ये भी आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जैसे भारत में कोई राष्ट्रपति कभी भी कह सकते हैं कितने वर्षों तक रह सकता है, जैसे दो, दो कार्यकाल, तीन कार्यकाल, पूरा जीवन तक रह सकता है, लेकिन अमेरिका में एक राष्ट्रपति सिर्फ दो ही कार्यकाल, इसका मतलब कि आठ साल तक ही रह सकता है, उसके बाद वो अपने जीवन में कभी भी राष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ सकता। ये वहाँ पर नियम है।
तो हो क्या रहा है कि अमेरिका में 2020 में इलेक्शन होने वाला है, तो जो डोनाल्ड ट्रंप जी हैं कह सकते हैं कि इनकी विरोधी पार्टी है, उनके कह सकते हैं एक नेता है जिनका नाम मैं बताना चाहता हूँ, जो बाइडेन। जो बाइडन, देखिए जो बाइडन इनका नाम है कह सकते हैं, और इनके पुत्र हैं, तो इनके ऊपर कह सकते हैं कि भ्रष्टाचार का केस चल रहा है। और एक यूक्रेन देश है, समझिएगा यूक्रेन देश। देखिए मामला थोड़ा सा लंबा है, लेकिन अगर आप ध्यान से समझेंगे तो ये मामला आपको जैसे ही समझ में आएगा उसके बाद आप सही गलत का फैसला कर पाएंगे कि इसमें क्या सही हो रहा है या क्या गलत हो रहा है, आप तुरंत राय देना चालू कर देंगे। यहाँ पे देखिए मैं देश का नाम बता रहा हूँ, ये अमेरिका है, यहाँ पे आपका देश है यूक्रेन, मैं यू से कर दे रहा हूँ। हुआ ये है कि जो वो जो बाइडेन है कह सकते हैं कि जो डोनाल्ड ट्रंप की विरोधी पार्टी के हैं, वो कह सकते हैं कि 2020 में इलेक्शन लड़ने वाले हैं, तो उनके पुत्र के ऊपर और उन्हीं के ऊपर जो बाइडेन है कह सकते हैं उनके ऊपर ये भ्रष्टाचार का केस चला हुआ ये है कि इन्होंने यूक्रेन में जाके भ्रष्टाचार किया था, जिसके वहाँ पे जांच हो रही थी, लेकिन यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं प्रेजेंट टाइम में उन्होंने इस केस को बंद कर दिया था। लेकिन ये अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप जी ने इनके ऊपर जो यूक्रेन के ऊपर देश के ऊपर या उनके राष्ट्रपति से कह रहे हैं कि या फ़ोन से बात करके उन्होंने ये कहा कि आप जो जो बाइडेन और उनके पुत्र के ऊपर जो भ्रष्टाचार का केस है आप उनको चलाइए और उनको ये कह सकते हैं कि गलत साबित करिए और उनको कह सकते हैं कि दंडित करिए, जिससे 2020 में जो इलेक्शन होने वाला है, जब हमारे जो प्रतिद्वंदी है, जो हमारे विरोधी हैं, जब हमारे विरोधी ही नहीं रहेंगे तो वो कैसे चुनाव लड़ पाएंगे, और जब उनके ऊपर केस चलेगा या उनको कोई जेल हो जाएगी तो हमारे खिलाफ उठेंगे नहीं और फिर मैं दोबारा 2020 में चुनाव जीत के राष्ट्रपति बन जाऊँगा। ये सबसे बड़ा कारण है। तो ये कह सकते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जी हैं, ये यूक्रेन के राष्ट्रपति को बार बार धमका रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अगर आप इनका जो मुद्दा है भ्रष्टाचार का जो केस है, जो बाइडेन और उनके ऊपर उनके पुत्र के ऊपर जो केस चल रहा है, अगर आप इनको खोलते नहीं या कह सकते हैं इस मामले को आगे नहीं बढ़ाते हैं तो आपको जो मैं सैन्य सहायता या अमेरिका जो देश सैन्य सहायता यूक्रेन देश को देता है, मैं उसको कह सकते हैं कि रोक दूंगा और कह सकते हैं कि जब तक आप इस केस को आगे नहीं बढ़ाएंगे तब तक मैं पूरी तरह से रोक दूंगा। और जो सैन्य सहायता या कह सकते हैं कि जो सहायता मदद की जाती है अमेरिका देश के द्वारा यूक्रेन को, वो सारी रोक दी जाएगी। तो इसी के कारण से ये इनका फ़ोन टैप हो चुका है कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और यूके यूक्रेन के जो देश के राष्ट्रपति हैं उन दोनों के बीच में जो मोबाइल से बात हुई, कह सकते हैं कि फ़ोन से बात हुई, वो दोनों बातें रिकॉर्ड हो गई। इसी के कारण से ये मामला तूल पकड़ लिया। और जो इसके विरोधी पार्टी हैं वो कह सकते हैं कि इनके ऊपर महाभियोग लगाकर जो डोनाल्ड ट्रंप जी हैं उनको हटाना चाह रही है। ये पूरी प्रक्रिया है। तो आपने इसको समझ भी लिया होगा। और एक भी मुद्दा ये भी था, मुद्दा ये था कि कह सकते हैं कि इसमें जो व्हाइट हाउस है, जैसे हमारे यहाँ राष्ट्रपति भवन होता है, उसी तरह से अमेरिका के राष्ट्रपति जहाँ पर रहते हैं उसको व्हाइट हाउस कहा जाता है। तो उन्होंने कह सकते हैं कि इसमें जाँच के सहयोग नहीं किया, इसीलिए ये मामला और बढ़ता गया। और इन्हीं के कह सकते हैं कि पार्टी के कह सकते हैं कि जो अध्यक्ष है, जैसे हमारे यहाँ स्पीकर, उस उन्होंने भी इस मामले को आगे से आगे कह सकते हैं इनके खिलाफ किया कि ये कह सकते हैं कि बहुत ही गलत है और कह सकते हैं कि इस तरह से नहीं होना चाहिए। जबकि अमेरिका के राष्ट्रपति के ऊपर ये कह सकते हैं कि आरोप लगा भी या कह सकते हैं प्रतिबंध है कि वो यूक्रेन के राष्ट्रपति से बात नहीं कर सकते हैं, लेकिन वो चोरी छुपे या कह सकते हैं इस तरह से छुपा के बात कर रहे थे। और ये जो मोबाइल टैप हुआ और ये पूरी बातें जो कह सकते हैं कि लीक हुई, इसी के कारण से फैसला हुआ। और पहले तो कह सकते हैं कि अमेरिका के राष्ट्रपति doland trump जी ने इस बात से मानने से इनकार कर दिया कि हमने यूक्रेन के राष्ट्रपति से बात किया, लेकिन जब दबाव बढ़ता गया और जब मामला खुलता गया और कह सकते हैं कि ये बातें टैप वाला जो रिकॉर्ड की गई थी उसको सुनाया गया, तो इन्होंने माना कि हाँ हमने हमें जो यूक्रेन देश है उसके राष्ट्रपति से बात किया, लेकिन इस मुद्दे पर नहीं बात किया कि जो बाइडन और उनके पुत्र के ऊपर जो भ्रष्टाचार का केस चल रहा है वो आगे बढ़ाया जाए और उनको कह सकते हैं कि सज़ा दिलाया जाए, इसीलिए ये मुद्दा आगे से आगे। अब आते हैं कि मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि कैसे अमेरिका के राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग चलाया जाता है, जैसे भारत में चलाया जाता है उसी तरह से ये। तो सबसे पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ कि जो अमेरिका में राष्ट्रपति में महाभियोग चलाना ये कोई पहल, पहली बार नहीं हो रहा है। ये अब तक की अगर बात किया जाए कि इतिहास में अगर सत्रह सौ छिहत्तर से मैं बात करूँ तो चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को अमेरिका देश आज़ाद हुआ था और ये कह सकते हैं कि इस तरह से आज़ाद हुआ था। तो इस तरह से अगर बात किया जाए कि सत्रह सौ छिहत्तर से लेकर अब तक का तीसरा ये बार हुआ या तीसरे ऐसे राष्ट्रपति हैं जिनके ऊपर महाभियोग लगाया जाए, लेकिन अभी तक किसी के राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग सिद्ध नहीं हुआ या महाभियोग के माध्यम से किसी भी राष्ट्रपति को अमेरिका में हटाया नहीं जा चुका है, क्योंकि इतना कठिन या कह सकते हैं कि इतना जटिल प्रक्रिया है कि वहाँ तक पहुँचने की कोई कह सकते हैं कि चांसेस नहीं होते हैं। तो चलिए अब समझते हैं कि क्या है प्रोसेस या कैसे प्रक्रिया होती है। तो जैसे हमारे यहाँ लोकसभा और राज्यसभा दो सदन होते हैं, उसी तरह से अमेरिका में दो सदन होते हैं। पहले को हम कहते हैं, जिसे हम कह सकते हैं कि निचला सदन कहते हैं, उसको कहते हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। देखिए मैं सिर्फ रिप्रेजेंटेटिव लिख दूँ क्योंकि पूरा लिखने में आपको समय आए लगेगा और उतना जगह भी नहीं रहता है। तो पहला सदन वहाँ का हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, और इसमें सदस्यों की मैं बात करूँ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में तो चार सौ पैंतीस सदस्य, समझ सकते हैं। अमेरिका में अगर मैं बात करूँ कि चार पचास राज्य हैं, लेकिन अगर आप प्रेजेंट टाइम में देखेंगे कि या दो हज़ार जो बीस में जो चुनाव होने वाले उस समय आप इक्यावन राज्य देख सकते हैं। तो ये कह सकते हैं कि पचास राज्य से चुन के सदस्य आते हैं चार सौ पैंतीस। और दूसरा जो सदन होता है जिसे हम सीनेट कहते हैं, देखिए इसका नाम छोटा इसलिए मैं लिख दे रहा हूँ। तो दूसरा सदन सीनेट होता है और सीनेट में जो सदस्यों की संख्या होती है वो सौ होती है। तो अमेरिका में इस समय प्रेजेंट टाइम में पचास राज्य हैं, हर राज्य से दो दो सदस्य चुन के आते हैं, तो टोटल कह सकते हैं कि सौ सदस्य होते हैं। जैसे हमारे यहाँ लोकसभा का सदस्य निश्चित है और राज्यसभा की सदस्यों की सदस्य सदस्यों की जो संख्या है वो निश्चित है। उसी तरह से यहाँ पे भी है कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में कितने हैं, चार सौ पैंतीस, और सीनेट में है सदस्यों की संख्या सौ है। तो होता क्या है या हो क्या रहा है कि जो रिप्रेजेंटेटिव में है या कह सकते हैं कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में है, इसमें जो अमेरिका के जो पार्टी है कह सकते हैं या अमेरिका अमेरिका के जो राष्ट्रपति कह सकते हैं doland trump, उनके जो विपक्षी पार्टी है, विरोधी पार्टी, उनको कह सकते हैं कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में बहुमत या उनके सदस्यों की संख्या बहुत अधिक है। और यहाँ पे बात करें कि सीनेट जो सदन है इसमें कह सकते हैं कि, कि किस पार्टी को कह सकते हैं कि बहुमत प्राप्त है, तो इसमें जो doland trump पार्टी है या डोनाल्ड doland trump जो कह सकते हैं कि जिस पार्टी के हैं, पार्टी का नाम है उनके रिपब्लिकन पार्टी के सदस्य हैं doland trump, उन उस पार्टी से ये राष्ट्रपति बने हुए हैं। तो इनको कह सकते हैं कि इस सौ में से तिरपन सदस्य इनके हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि तिरपन सदस्य किसके हैं, doland trump जी के। तो इसलिए ये कहा जा रहा है कि अगर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से ये मामला पास हो जाता है, सबसे पहले हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में आएगा, यहाँ पे ये देखा जाएगा कि ये मामला कह सकते हैं वो पहले इसका जांच करेंगे कि क्या सही या क्या गलत है। ये मामला कह सकते हैं सबसे पहले आरोप को देखेंगे कि सही लगा है या गलत। उसके बाद ये यहाँ से पास करके या कह सकते हैं कि ये हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से जब ये मामला पकड़ के या कह सकते हैं कि इस पर जाँच पे आ जाएगा यहाँ से, तो इसके बाद ये मामला कह सकते हैं कि सीनेट में भेजा जाएगा। उसके बाद सीनेट के जो सौ सदस्य हैं वो इसको छोटे छोटे समिति में बना के इसकी जाँच करेंगे और विस्तार से जाँच करेंगे कि क्या सही था या क्या कह सकते हैं कि राष्ट्रपति को ये बात करनी चाहिए थी या कह सकते हैं कि देश के खिलाफ है। तो ये कह सकते हैं कि अगर यहाँ से तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से तो पास हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो विपक्षी पार्टी है, डोनाल्ड ट्रंप की विपक्षी पार्टी हैं, वो उनके कह सकते हैं कि सदस्यों की संख्या या बहुमत बहुत अधिक है, इसलिए यहाँ से तो पास हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे सीनेट में आके फंसेगा, क्योंकि सीनेट में कह सकते हैं कि सौ सदस्यों में से तिरपन सदस्य ऐसे हैं जो डोनाल्ड ट्रंप पार्टी के सदस्य हैं, तो बचे वही। और यहाँ से आपको मैं बताना चाहता हूँ कि सीनेट में जब किसी भी राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग लगता है या लास्ट प्रक्रिया होती है, तो जो सीनेट के सौ सदस्य होते हैं उसके दो तिहाई सदस्य कह सकते हैं राष्ट्रपति के खिलाफ होने चाहिए, तभी वो महाभियोग की प्रक्रिया संपन्न होती है, वरना नहीं कह सकते हैं कि वो आधे अधूरी रह जाती है, जो अब तक की कह सकते हैं कि राष्ट्रपति के चुनाव में हुआ है, ऐसा कह सकते हैं कि इतिहास में हुआ है। इसके बाद होता क्या है कि अगर दो बटा तीन कह सकते हैं कि सदस्य इनके खिलाफ जाते हैं तो राष्ट्रपति को अपने पद से छोड़ना पड़ता है, और जो वहाँ के उपराष्ट्रपति होते हैं उनको कह सकते हैं कि राष्ट्रपति का जो शेष कार्य शेष कार्यकाल होता है उनके समय के लिए कह सकते हैं या उतने समय के लिए उनको कह सकते हैं उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति बनाया जाता है। तो ये थी हमारी कह सकते हैं कि आज का सबसे इंपॉर्टेंट है कह सकते हैं कि इन्फॉर्मेशन कि अमेरिका के राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग कैसे चलता है या क्या प्रक्रिया होती है। अभी तक का अगर आपको पूरा वीडियो समझ में आया तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और कह सकते हैं कि अपने दोस्तों को बताएं कि किस तरह से भारत के जो राष्ट्रपति होता है उसके ऊपर कैसे महाभियोग लगता है और अमेरिका के। अगर दोनों तुलना आपको समझ में आया होगा कि भारत के राष्ट्रपति और अमेरिका के राष्ट्रपति, तो आप इस वीडियो के नीचे जरूर कमेंट बॉक्स में करिए। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी प्रकार से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन चाहे इंटरनेशनल हो या नेशनल कह सकते हैं कि स्तर पे जो लेवल पे कोई भी कह सकते हैं इशूज आ रहे हैं, आप जानने के लिए इसी प्रकार से बने रहें और इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLSSES की ओर से धन्यवाद।